आज पतंजली को कौन नहीं जानता पतंजली भारत की एक ऐसी विश्वाशन ये कमपनी बनी जिसने सारे भारत वाशियों का मन तो जीता ही साथी विश्वाश भी जीत लिया सारी फोरेन कमपनीज को फेल करने वाली एक मात्र कमपनी पतंजली जो अब और भी ज़्यादा मुनाफ़ा कमाने के लिए शेर मार्केट में आना चाहती है अगर बात आती है शेर मार्केट की तंजली कमपनी का कुछ कट टर्णवर और संपति के बारे में भी जान लेते हैं बाबा रामदेव के अनुसार बाबा के टर्ष्ट की संपति के बारे में बात करें तो पिछले वित्वर्स में बाबा रामदेव ने दिवी योगमंदीर और पतंजली योगपीट का कुल टर्णवर 1100 करोड रुपे बताया था लेकिन इसके अलावा भी बाबा के कई प्रोजेक्ट हैं जिन पर करोडो रुपे या लगना है तो इन सब को देखते हुए पतंजली ने ये सब को मध्य नजर रखते हुए बताया कि अब पतंजली भी शेर मार्केट में इंडेक्सिंग होगी कमपनी आई पिओ बनाएगी और डबल से डबल प्रोफिट कमाने की तलाश में रहेगी अब पतंजली जो यूनिलेवर जैसी बड़ी बड़ी कमपनियों को पच्छाणने में है जैसे ही पतंजली पहले मार्केट में जब आये था वैसे ही धूम मचाई तो अब शेर मार्केट में आने के बाद पतंजली ने अपने प्रोड़क्ट्स के जरिये शोहरत हासिल तो कर ली मगर अब शेर मार्केट में आने के बाद अब पतंजली कितनी ओर शोहरत कमाती है और कितनी ओर दोलत कमाती है अब ये जब बात है पतंजली के शेर मार्केट में आने की तो इससे यह पता चलता है कि मार्केट में एक बार धूम जरूर मचने वाली है जैसे ही प्रोडक्शन में पतंजली एक सबसे बड़ी ब्रैंड बन चुकी है अब सब को ये डर है कि यूनिलिवर को पचाड कर पतंजली एक मातर बड़ी कमपनी न बन जाए अब ये सब सुनने के बाद आपके मन में ये जरूर सवाल मन में आए होंगे कि पतंजली कब आएगी कमपनी शेर मार्केट में क्या ये एक नया IPO बनाएगी या किसी के साथ पार्टनर्शिप करेगी अगर ये पतंजली शेर मार्केट में आ भी गई तो इसकी शेर प्राइस कितनी होगी और कितना मुनाफ़ा कमा सकती है और कितना issuance लेकर आती है और साथ ही इस company का जो अभी profitence वह कितना है कितनी loss में है इसी कितनी liabilities है कितनी asset है अगर बात आती है पतंजली की assets की तो पतंजली की total assets है 4,345 billion यानि कि 26.38% अगर liabilities की बात करूँ तो वह 11.91% approximately 3,200 करो तो पतंजली की जो asset है वह ज़ादा है as compared to liabilities अगर आपको liabilities, assets इनके बारे में आपको कुछ खास या basic knowledge नहीं है तो आप हमारे चैनल पर विजीट करके YouTube Shorts के जरिए आराम से ये basic knowledge के बारे में जान सकते है अब बात करते हैं बाकी सवाल के जवाब की तो यहाँ से अभी पतंजली की कोई खबर नहीं है जी बिल्कुल आप सही सुन रहे है ये पतंजली की news के अनुसार, बाबा रामदेव के अनुसार ये पताया जा रहा है कि पतंजली अब share market में भी आने वाली है अब किस रूप में आने वाली है, किस नाम पे आने वाली है इसके बारे में में हर्जद मेता कुछ नहीं कह सकता मगर हाँ, पतंजली जरूर अब share market में आने वाली है और Unilever जैसी बड़ी-बड़ी कंपनियों को भी टक्कर देने वाली है अब इसका share price ये वगेरा सब हम next video में बात करेंगे तो अगर आप जानना चाहते हैं तो सबसे पहले channel को subscribe करें and bell icon पर दबाएं ताकि latest videos की notification सबसे पहले आप तक पहुंच सके